फाइनेंशियल इमरजेंसी कंडीशन थी। इंडिया के पास सिर्फ मुश्किल से 14 डेज का रिजर्व बचा था, रिजर्व बचा था, गोल्ड रिजर्व बचा था। इंडिया IMF के पास तब गया था, जो आज पाकिस्तान जाता है ना, इंडिया तब IMF के पास गया था कि है, हाँ, तो इंडिया ने अपना जो गोल्ड है वो IMF को गिरवी रखा था और उसके जगह उसके बदले में इंडिया को फिर कर्ज मिला था। ओके, फ्रॉम that 1991 से लेके 2024 इंडिया बहुत आगे पहुंच चुका है। ओके, तो फाइनेंशियल इमरजेंसी कंडीशन तब आई थी जब 1990 1991 में जब क्राइसिस हुई थी। सारी कंपनियां लॉस में, ये सब इकोनॉमी में पढ़ाऊंगा, सारी कंपनियां लॉस में, सारे पीएसयू, क्योंकि तब प्राइवेटाइजेशन था नहीं, सारे पीएसयू लॉस में, क्योंकि पीएसयू को पीएसयू की तरह बिजनेस की तरह से चला ही नहीं जा रहा था, सब उसे गवर्नमेंट अपने प्रोग्राम की तरह चला रहे थे। ठीक है, सारे पीएसयू लॉस में, सारे बैंक्स, मोस्टली बैंक्स लॉस में। ठीक है, फिर उस समय इशू, मतलब सरकार को जबरदस्त घाटा हो रहा था। उस समय अनस्टेबल गवर्नमेंट अचानक आ गई, राजीव गांधी का नाम बोफोर्स में आया, उसके बाद जनता पार्टी आई, जनता पार्टी ने वीपी सिंह ने अपनी एरिया को स्ट्रांग बनाने के लिए मंडल इशू लाया। मंडल इशू को न्यूट्रलाइज करने के लिए बीजेपी एंड अदर सपोर्टर्स ने कमंडल इशूज, मतलब राम जन्मभूमि वाला इशू शुरू कर दिया। केओस हो गया, मतलब भारत में दंगे भड़क चुके थे। और उस समय मंडल इशू के कारण तो जो अपर जो अपर कास्ट थे, दे वर सेल्फ इमोलेटिंग, वो अपने आप को जला रहे थे बीच चौराहे पे। ओके, मतलब ये 1991 की बात है, I was just 11 year old. Okay, तो थोड़े बहुत हल्की फुल्की जो न्यूज में आता था, हल्का फुल्का अभी भी तो लोग इस, जब राम जन्मभूमि वाला हुआ तो पूरा नॉर्थ इंडिया ही पूरा आग में लग चुका था। तो कंडीशन ऐसी हो चुकी थी कि कंडीशन इस तरीके से हो चुकी थी कि इंडिया को लोग फेलियर स्टेट कहने लग गए थे। प्रॉफिट हो नहीं रहा था, टैक्स पैसा आ नहीं रहा था। और उसी समय ऊपर वाले ने बुद्धि भ्रष्ट किसकी कर दी? सद्दाम हुसैन की। सद्दाम हुसैन की, समझिए, एयरलिफ्ट मूवी देखी होगी ना, सद्दाम हुसैन की बुद्धि भ्रष्ट हुई और सद्दाम हुसैन ने कुवैत के ऊपर अटैक कर दिया। अब जब जैसे मिडिल ईस्ट में अमेरिका कुवैत को अटैक हुआ, क्योंकि Kuwait Kuwait was the protectorate of America, America ने रिटेलिएट कर दिया। इससे क्या हुआ, इराक और Gulf War शुरू हो चुकी। अब Gulf War जैसी शुरू हुई, जो पेट्रोल के दाम जो आपके बीस रुपये थे वो सीधे सीधे पैंतीस से चालीस रुपए हो गए। पहले बीस रुपए पेट्रोल था नाइनटीन नाइनटी में, ओके, बीस रुपए पेट्रोल, ओके, मतलब जब मैं ग्रेजुएशन था तब भी छत्तीस रुपए ही पेट्रोल था, ओके, तो बीस रुपए के पेट्रोल के दाम रातों रात शुरू हो गए आपके thirty five to forty rupees, just double. India अपना नाइन्टी परसेंट पेट्रोल बाहर से लाता, गल्फ से आता। इंडिया के पैसा आ नहीं रहा है, अचानक खरीदने वाली चीजों के दाम बढ़ गए।
सर पैसा ही नहीं था, पूरा खजाना खाली हो चुका था। और इस समय बीच में नरसिम्हा राव, क्यों नरसिम्हा राव को भारत रत्न दिया गया? नरसिम्हा राव और आपके मनमोहन सिंह तो उनके सेकंड इन कमांड थे, पर Narasimha Rao became the prime minister. उन्होंने मनमोहन सिंह को डायरेक्ट किया। पहले सुनते हैं, मतलब ये कहा जाता है कि आपके मनमोहन सिंह ट्रेडिशनल बजट लेके आए थे एंड नरसिम्हा राव ने उनकी पर्सनली क्लास ली थी कि मैंने तुम्हें इसलिए नहीं एक आरबीआई गवर्नर को फाइनेंस मिनिस्टर बनाया है कि आप ट्रेडिशनल बजट दो, इंडिया को इस क्राइसिस से निकालो। And since he was a very able bureaucrat, uh, Manmohan Singh, and he designed the uh, budget in which LPG was there, liberalization, privatization and globalization there. और वहां से इंडिया ने इकोनॉमिक जो लीप करना शुरू किया, तो ये जो आज ग्रोथ आप देख रहे हो ना, it is because of that.